मिस्टर एस शंकर, ये नाम सुनते ही सबसे पहले आपके दिमाग में कौन सी मूवी आती है? अपरिचित, रोबोट, आई या फिर 2.0? फिल्म कोई सी भी हो, इनमें कॉमन सी बात यही रहती है कि ये सारी फिल्में आउट ऑफ द बॉक्स हैं और मिस्टर एस शंकर की यही पहचान भी है और इसीलिए लोगों को हमेशा इनकी फिल्मों का बेसब्री से इंतजार रहता है। फिलहाल तो ये मिस्टर रामचरण और कियारा आडवाणी के साथ एक अननेम्ड फिल्म आरसी फिफ्टीन कर रहे हैं और साथ ही इंडियन टू भी, और दोनों ही फिल्मों की हाइप बननी अभी से शुरू हो चुकी है। पर सिंस ये दोनों फिल्म वीएफएक्स हैवी नहीं होने वाली, इसलिए दोनों ही फिल्मों का उतना विजुअल स्टनिंग होना पॉसिबल नहीं है। पर एक फिल्म है जिसके ऊपर मिस्टर एस शंकर ने अभी से काम करना शुरू कर दिया है और साथ ही ये भी बता दिया है कि ये फिल्म उनका एक काइंड ऑफ ड्रीम प्रोजेक्ट है जिसके लिए टाइम भी उतना ही लगेगा और पैसा भी। और उस प्रोजेक्ट का नाम है velpari, जो एक तमिल नॉवेल की मूवी अडॉप्टेशन होने वाली है। और ये नॉवेल है वेलियर डायनेस्टी के एक राजा velpari के बारे में, जिसने 300 विलेजेस के साथ साथ एक हिल कंट्री परम्बो नाडु को रूल किया था। पर इसकी स्टोरी केवल राजा महाराजाओं वाली नहीं है, बल्कि इसकी स्टोरी एक अच्छे शासक, एक पोएट और एक फ्रेंडशिप की कहानी है। और जो फिल्म दो दोस्तों पे बेस्ड होगी उनमें दो एक्टर्स भी होंगे और उन दो एक्टर्स के लिए समय समय पे अलग अलग नाम सामने आते रहते हैं। सबसे पहला नाम रणवीर सिंह और केजीएफ एम यश का नाम सामने आया था, तो कुछ महीने पहले शाहरुख खान और विजय की जोड़ी की भी बात सामने आई थी। अब भले ही इन नामों को अभी लॉक नहीं किया गया है या हो सकता है इंटरनली कर भी दिया गया हो, पर इसे ऑफिशियली अनाउंस नहीं किया जा रहा है। मगर मिस्टर एस शंकर के कुछ स्टेटमेंट से ये क्लियर हो चुका है कि इस मेगा बजट मूवी में एक एक्टर bollywood से और एक एक्टर साउथ से होने वाला है, जो इस फिल्म को एक ट्रूली पैन इंडिया फिल्म बनाएगा। मिस्टर एस शंकर के इस फिल्म के लिए नेटफ्लिक्स, धर्मा प्रोडक्शन और पेन स्टूडियो इन्वेस्ट कर रहे हैं और इनके अलावा भी तीन और मेन प्रोड्यूसर्स होने वाले हैं जिनका नाम अभी बाहर नहीं आया है। पर इस फिल्म के लिए तगड़े प्रोड्यूसर्स ही चाहिए, क्योंकि अब तक की रिपोर्ट की माने तो इस फिल्म का बजट 900 से 1000 करोड़ तक रखा गया है, जो इसे इंडिया की अब तक की सबसे महंगी फिल्म बना देगी और वो भी इतनी महंगी जिसका रिकॉर्ड जल्द टूटने वाला नहीं है, एटलीस्ट तब तक तो नहीं जब तक मिस्टर एस एस राजामौली अपने नेक्स्ट फिल्म का बजट अनाउंस ना कर दें। खैर वैसे ये इंपॉर्टेंट नहीं है कि कौन कितना खर्च कर रहा है, इंपॉर्टेंट ये है कि कौन क्या लेकर आ रहा है। और आजकल फिल्म मेकर्स को एक दो स्टेट नहीं बल्कि पूरे इंडिया और अब तो ये भी ऐड कर सकते हैं कि पूरी दुनिया के ऑडियंस को ध्यान में रखकर ही अपनी फिल्म बनानी पड़ती है। कम से कम ट्रिपल आर ने तो ये सिखा ही दिया है कि अब ग्लोबल फिल्म बनाओ, टाइम उसका ही है। खैर वैसे मिस्टर एस शंकर की कैपेबिलिटी पे भरोसा किया जा सकता है और फिलहाल तो बस ये देखना है कि कब एक्चुअली इस फिल्म का डेवलपमेंट शुरू होता है। शंकर साहब रणवीर और यश की जोड़ी पे भरोसा करते हैं या फिर शाहरुख और विजय की जोड़ी पे, जिसे भी ले धमाका होना तो तय है। वैसे आपका इस अपकमिंग मेगा बजट फिल्म पे क्या कहना है दोस्तों, हमें कमेंट बॉक्स पर जरूर बताएं। तो फिलहाल आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं जल्द ही, तब तक के लिए tata bye bye and take care.